दोस्तो अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल से ल चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल सब्सक्राइब करने के साथ-साथ जो बैल आइकन का बटन है उसको अवश्य दमाएं जिससे आपको नई वीडियो की जानकारी प्राप्तुर। नमस्कार दोस्तो जोतिश मंच में आप सभी का बहुत-बहुत हारदिक स्वागत हैं मैं हूँ मारविंदरावत आज नवरात्र का तीसरा दिन है और इस तीसरे दिन को मा दुरुगा के तीसरे स्वरूप के रूप में मनाया जाता है और उनका जो तीसरा रूप है वह है नेका नेक हैं पर इन नौ रूपों की जो महत्ता होती है वो बड़ी ही प्रभावशाली और परमानंदायक होती है मा चंद्रघंटा के बारे में मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहूंगा कि आखिर इनका जो नाम है वो चंद्रघंटा क्यों पड़ा इनके मस्तख जो इनका मस्तिश्क है उसके उपर घंटे के आकार के समान का अर्ध चंद्र है इसलिए इनको चंद्रघंटा कहा जाता है जैसे घंटे की द्वनी होती है और उस द्वनी से जितने भी नेगेटिव एनरजी होती है जितने भी नकारात्मक उरजाए इस संसार के अंदर इस प्रत्वी लोग के उपर विराजित होती है उन सभी का विनास हो जाता है उन सभी का नस्ट हो जाता है इसलिए ये जो देवी होती है ये एक तरीके से बहुत हमारे लिए प्रिणना दायक होती है हमें ताकत देती हैं हमें सहस देती हैं हमें अच्छी सद्वुध्धी देती हैं हमें शत्रू से लड़ने की इच्छा शक्ती देती हैं हमें प्रिणना देती हैं और इनकी जो आकरिती है ये एक बहुत ही विशाल काय आकरिती दोस्तों होती है यदि मैं बात करूँ सभी देवियों के अंदर तो इनके मस्तिश्क के उपर जो तेज होता है इनके शरीर से निकलने वाली जो positive raise होती है उनका जो तेज होता है उससे पूरी की पूरी स्रिष्टी जग मगा जाती है दोस्तों ये दस हात वाली होती है इनके दस हात होती है और इनके हातों में खड़क सस्त्र अस्त्र और इनके हातों के अंदर वान भाला यानि कि भिन भिन प्रकार के जो अस्त्र सस्त्र होते हैं वो इनके पूरे हातों के अंदर देखे जाते हैं इसलिए ये हमें जितने भी लोग जो आपका अहित चाहते हैं जो राक्षस प्रबर्ती के लोग होते हैं जो दानव होते हैं जो तांडव करते हैं जो लोगों का अहित करते हैं उनसे हमारी रक्षा करती हैं उनसे हमारे को प्रोटेक्ट करती हैं इसलिए इनकी पूजा का जो दोस्तों इनका जो व्यक्तित है इनका जो शरीर है वो सुन आकरती का है जब आप देखेंगे तो जैसे सोने के अंदर चमक होती है ऐसे इनके इनकी तस्रीर को जब आप देखेंगे तो आपको ये प्रतीत होगा कि जो माता हैं देवी हैं इनके अंदर बहुत बड़ा तेज ह इसलिए इनको सुन आकरती की कहा जाता है और इनका जो आसन होता है ये सिंग के उपर बैठती हैं शेर के उपर बैठती हैं इसलिए इनके जो भक्त होते हैं जो इनकी सच्चे दिल से उपास ना करते हैं इनका सच्चे शद्धा और मन से अनुसरन करते हैं उनको माता का आशि वाद भी मिलता है और साथ में उनको सिंग जैसा सहास भी मिलता है जो कमजोर दिल के लोग हैं जिनकी विल पावर सहास बहुत कम होता है ऐसे लोग विसेश तोर पर मा चंदर घंटा का ध्यान करें उनकी पूजा करें तो आपको बहुत ही अच्छा लाव मिलेगा क्योंकि इन पर दोस्तों मन, क्रम, वचन यानि कि आपको जो इनकी पूजा अरचना करनी है पूरे मन से, पूरे क्रम से, पूरे वचन से और वचन बद होकर के करनी चाहिए और इस पूजा को करने से आपको लाब मिलता है. यह माता की एक कता है और यहां पर मैं यह भी आपको बताना चाहूँगा कि मा को यहां पर भोग जो आप लगाएं वो दूद से निर्मित जो भी मिठाईया होती हैं उनका भोग लगाएं और उन्हीं चीजों का आप दान करें किसी गरीब ब्रहमन को भोजन कराएं और यहां पर किसी देवी को जो कोई भी एक गरीब ब्रहमन को भोजन कराएं इस्तरी को भोजन कराएं इससे आपको बहुत जबरदस्ट लाभ मिलेगा और अपने घर के अंदर आप साथ इलाईची जरूर रखें मंदिर के अंदर जब आप इनका ध्यान कर रहे हों इससे कि शादी में अरचने आ रहे होती हैं जिनका विवहाद नहीं हो पा रहा है उनका विवहादी जल्दी हो जाता है चंदर घंडा माता कि आप इस प्रकार से पूजा कर सकते हैं और इनका एक ध्यान मंत्र है सामिक्री में आपको पहले भी कई कारेक्रमों के अंदर बता चु के हैं यानि कि जो भी यहाँ पर सारी चीजे होती हैं वो इत्र हो गया फूल हो गये यहाँ पर फूल की माला हो गई आसन हो गया यह गंगा जल हो गया यह सभी चीजे जो हैं आपको मापर रखनी चाहिए और उसके बाद मा का ध्यान करना चाहिए ध्यान करने के लिए जो म इस मंत्र का आप जाप करें इस से आपको बहुत जबर्दास लाब मिलेगा दोस्तो यदि आप भी हमसे मिलना चाहते हैं या ऐसी धर्मिक बातों को आप डेली चाहते हैं कि आप तक पहुँचें तो आपका स्वागत है आप हमारे इस चैनल को लाइक करें और इसको सब्सक्राइब करें और इसको शेयर भी करें